Hey everyone, suppose करो आप अपने क्लाइंट के साथ एक टेबल पे बैठे हो जहां आप दोनों एक डील से रिलेटेड नेगोशिएट कर रहे हो। अब सपोज करो आपने उस डील से रिलेटेड एक ऑफर दिए हो। आपका क्लाइंट आपका वो ऑफर सुनता है, कुछ सोचने लगता है, लेकिन कुछ बोलता नहीं है। वेल, तो ऐसी सिचुएशन में आपको कैसे पता चलेगा कि उस क्लाइंट को आपका ऑफर पसंद आया या उसने उसे रिजेक्ट कर दिया? वेल, सिंपली उसकी बॉडी लैंग्वेज को ऑब्जर्व करके। अगर वो थोड़ा पीछे होके बैठ जाता है जहां उसके दोनों हाथ फोल्डेड है कुछ इस तरह से, तो it means कि वो आपके ऑफर को लेके पूरी तरह से कॉन्फिडेंट नहीं है। लेकिन अगर वो आपकी तरफ थोड़ा लीन होता है और जहां उसके हाथ टेबल पे और आपकी तरफ पॉइंट आउट कर रहे, तो it means कि उसे आपका ऑफर पसंद आया है और वो फर्दर डिस्कशन करना चाहता है। वेल, ये था one of the body gesture जिसके थ्रू आप लोगों के एटीट्यूड, कॉन्फिडेंस और हिडन इमोशंस को बिना कुछ कहे पढ़ सकोगे। वेल, आगे इस वीडियो में मैं ऐसे ही कुछ और बॉडी जेस्चर डिस्कस करूंगा जिसे फॉलो करके आप खुद के अंदर भी एक कॉन्फिडेंट बॉडी लैंग्वेज को बिल्ड कर सकोगे और साथ ही साथ लोगों के भी हिडन सिग्नल और इमोशन को पढ़ सकोगे। इसलिए अगर आप वो जेस्चर सीखना चाहते हो तो मेरे आज के इस वीडियो को एंड तक जरूर देखें। लेकिन उससे पहले अगर आप मुझसे डायरेक्टली कनेक्ट करना चाहते हो तो मुझे मेरे Instagram I D mister dot E U S twenty three पे जरूर फॉलो करें। लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल दिए। So now let's begin. Number one, opening the palms of the hand. ये दोनों फोटो को क्लोजली ऑब्जर्व करो। सपोज करो ये दोनों आदमी आपसे कह रहे हैं कि ये अपने आइडियाज को लेके बहुत ही ज्यादा कॉन्फिडेंट है। वेल, तो क्या आप कमेंट सेक्शन में ये बता सकते हो कि ये दोनों में से एक्चुअली में सबसे ज्यादा कॉन्फिडेंट कौन है? अब अगर आप कमेंट सेक्शन में राइट साइड वाले आदमी का नाम लेते हो तो it means कि आप लोगों की बॉडी लैंग्वेज को बहुत ही ज्यादा क्लोजली ऑब्जर्व करते हो। अगर आप कोई स्पीच दे रहे हो या किसी को बताना चाह रहे हो कि आप बहुत ही ज्यादा कॉन्फिडेंट हो, तो बात करते वक्त आपको अपने हाथ और पाम्स ओपन रखना चाहिए कुछ इस तरह से, क्योंकि ये वाला जेस्चर शो करता है कि आप ऑनेस्ट हो, ओपन हो, कॉन्फिडेंट हो और सामने वाले से कुछ भी नहीं छुपा रहे हो। Number two, showing your wrist. Women अपनी रिस्ट एक्सपोज करती है जब वो किसी मैन की तरफ अट्रैक्ट होती है। वहीं जब आदमी को अपनी सिंसियरिटी और ओपननेस शो करना होता है तो वो भी अपनी रिस्ट को एक्सपोज करता है कुछ इस तरह से। It shows कि वो ऑनेस्ट है, कॉन्फिडेंट है और उसका इंटेंशन पॉजिटिव है। अब ऐसे जेस्चर के रेस्पॉन्स में अगर सामने वाला इंसान आपकी बातें सुनते वक्त आपकी तरफ थोड़ा लीन होता है तो it means कि उसे आपकी बातें सच्ची और इंटरेस्टेड लग रही है। Number three, hand movements near the mouth. Suppose करो आप स्टेज पे हो और एक स्पीच देने वाले हो। अब आपकी जो स्पीच है वो सच में बहुत ही अमेजिंग तरीके से लिखी हुई है, लेकिन जब आप स्टेज पे जाते हो तो आप एकदम बिल्कुल स्ट्रेट खड़े रह के बोलते हो कुछ इस तरह से। तो क्या आपको लगता है कि आपकी वो स्पीच बैठी हुई ऑडियंस पे कुछ इंपैक्ट क्रिएट कर पाएगी? शायद नहीं।
लेकिन वही स्पीच देते वक्त अपने हर वर्ड्स को बोलते टाइम अपने हैंड मूवमेंट्स का यूज करोगे और स्पीच देते वक्त आप एक प्रॉपर आई कांटेक्ट बनाए रखते हो, तो इससे फिर आपका कॉन्फिडेंस क्लियरली दिखेगा और लोगों को भी आपकी स्पीच लंबे समय तक याद रहेगी। Number four, the handshake with both hands. एक परफेक्ट हैंडशेक कैसे करते हैं ये मैंने अपने इस शॉर्ट वीडियो में एक्सप्लेन किया हो, और किस टाइप के हैंडशेक अवॉइड करना चाहिए ये मैंने अपने इस वीडियो में बताया हो। बट बहुत से लोगों की आदत होती है दोनों हाथों से हैंडशेक करना। इसका मतलब क्या होता है? Well, it means warm, trust और काइंडनेस का जेस्चर, और ऐसा हैंडशेक करके वो आपको कंफर्टेबल फील करा के आप पे एक गुड इंप्रेशन क्रिएट करना चाहते हैं। Number five, stretching out the legs. Suppose करो आप किसी के साथ बहुत ही इंपॉर्टेंट डिस्कशन कर रहे हो और आप ऑब्जर्व करते हो कि कन्वर्सेशन के बीच में वो सडनली अपने पैर को अनक्रॉस करके स्ट्रेच करता है कुछ इस तरह से, तो एट फर्स्ट इंस्टेंस हो सकता है आपको फील होगा कि शायद आपकी बातें सुन के उसे बोर फील हो रहा है या उसे नींद आ रही है और इसलिए वो बहुत ही ज्यादा अंगड़ाइयां ले रहा है। बट रियलिटी में ये सिग्नल होता है इंटरेस्ट और एक्सेप्टेंस का। मीन्स उसे आपकी बातें इंप्रेसिव लग रही है और उस डिस्कशन में उसे बहुत ही इंटरेस्ट आ रहा है। Number six, tilting head to one side. एक गुड कम्युनिकेशन का one of the important part होता है एक्टिव लिसनिंग। अब बात करते वक्त हो सकता है आपको फील हो रहा हो कि सामने वाला इंसान आपको अच्छे से सुन रहा है, बट आपको यह पता कैसे चलेगा कि वो इंसान आपकी बातों में सच में इंटरेस्टेड है? वेल, एक सिंपल से जेस्चर को ऑब्जर्व करके, जो कि है टिल्टिंग ऑफ हेड। जब इंसान को ट्रस्ट, विलिंगनेस, कॉन्फिडेंस, अप्रूवल या इंटरेस्ट शो करना होता है तो अपने हेड को एक साइड पे टिल्ट मतलब झुका के अपने नेक को थोड़ा सी एक्सपोज करता है कुछ इस तरह से। It means कि उस इंसान ने खुद को सरेंडर कर दिया है और आपकी बातों को अच्छे से सुन रहा है, क्योंकि उसको आपकी बातों में बहुत ही ज्यादा इंटरेस्ट आ रहा है। Number seven, smiling. अपने अंदर का कॉन्फिडेंस क्लियरली शो करने का सबसे बेस्ट तरीका है स्माइल करना। स्पीच देने जा रहे हो तो पहले स्माइल करो, किसी से मीटिंग कर रहे हो तो मिलते ही उन्हें स्माइल करो, क्योंकि जब आप स्माइल करते हो और बदले में वो भी इंसान स्माइल करता है तो ये एक पॉजिटिव फीलिंग क्रिएट करता है। रिसर्चर से पता चला है कि जब आप रेगुलरली स्माइल करते हो तो इससे आपका दूसरों के साथ रिलेशन स्मूथली चलता है, रिलेशन लॉन्ग लास्टिंग होता है और उससे फिर आपको ही पॉजिटिव रिजल्ट मिलता है। Number eight, eye contact. Bollywood के कई एक्टर और डायरेक्टर्स अपने कई इंटरव्यू में कह चुके हैं कि शाहरुख खान की आंखें बहुत ही ज्यादा अट्रैक्टिव है एंड स्पेशली अपनी एक्टिंग के वक्त वो बहुत सी बातें अपनी आंखों से ही कह देते हैं, क्योंकि आंखें और आई कांटेक्ट कॉन्फिडेंस शो करने का सबसे बेस्ट और इजी तरीका है। इसलिए किसी से भी बात करते वक्त आई कांटेक्ट मेंटेन रखो, क्योंकि it shows कि आप बातों को लेकर कॉन्फिडेंट हो और उनसे बात करने में इंटरेस्टेड भी हो।
Number nine, nodding your head. जब आप बात करते हो या अपने ओपिनियन एक्सप्रेस करते वक्त हेड नॉड करते हो तो it shows कि आप अपनी बातों को लेकर कॉन्फिडेंट हो। वहीं जब आप सुन रहे हो और सुनते वक्त हेड नॉड करते हो तो it is sign of acceptance which shows कि आप उन्हें अच्छे से सुन रहे हो। और अगर किसी से बात करते वक्त अगर आप चाहते हो कि सामने वाला इंसान आपसे और बात करे तो उनकी बातें सुनते वक्त हेड नॉड करो, सो that उसे फील हो कि आपने उसे और उसकी बातों को ओपनली एक्सेप्ट कर लियो। Number ten, habit of clothing. क्या आप कभी नाइट ड्रेस पहन के प्रेजेंटेशन दोगे या किसी के साथ वर्कआउट का ड्रेस पहन के मीटिंग करोगे? ऑब्वियसली नहीं, कॉज हम सब जानते हैं कि क्लोथ एक अच्छा इंप्रेशन क्रिएट करते हैं। अगर आप नर्वस फील कर रहे हो तो भी एक अच्छी ड्रेसिंग आपके अंदर कॉन्फिडेंस को बिल्ड करेगी और नर्वस होने के बावजूद आप कॉन्फिडेंटली खुद को प्रेजेंट कर सकोगे। याद रखो कि एक नीट और क्लीन क्लोथ पहला सिग्नल होता है रिस्पेक्ट का, जो आप अपने लिसनर की तरफ शो करते हो। अगर आप स्टाइलिश ड्रेसिंग करोगे कुछ सिमिलरली अपने टॉकिंग पार्टनर जैसी, तो उसे फील होगा कि आप दोनों में कुछ कॉमन है और उसे फिर आपसे बात करने में कॉन्फिडेंट फील होगा। इसलिए एक अच्छा इंप्रेशन क्रिएट करने के लिए और कॉन्फिडेंटली बात करने के लिए अपनी क्लोथिंग और स्टाइलिंग को हमेशा बेटर करो। So to conclude this video, ये थे कुछ जेस्चर्स और सिग्नल हमारी बॉडी लैंग्वेज को लेके, जिसे फॉलो करके आप खुद के अंदर कॉन्फिडेंट बिल्ड कर सकोगे, कॉन्फिडेंटली बातें कर सकोगे और लोगों के हिडन इमोशन को भी पढ़ सकोगे। अप टू एंड ये बातें मैंने आपको without saying a word book से बताई है। अगर आपको ये वीडियो यूजफुल लगी हो तो इसे अपने व्हाट्सएप ग्रुप में दूसरों के साथ जरूर शेयर करें, सो that वो भी इन जेस्चर्स को फॉलो करके एक कॉन्फिडेंट बॉडी लैंग्वेज को बिल्ड कर सके। अभी के लिए अगर आपको इस वीडियो से कुछ नया सीखने को मिला हो, जो I am sure मिला ही होगा, तो इस वीडियो को जरूर लाइक करें। कमेंट सेक्शन में मुझे जरूर बताओ कि क्या आप कॉन्फिडेंटली खुद को दूसरों के सामने प्रेजेंट कर पाते हो। सेल्फ एजुकेशन और बुक रीडिंग की हैबिट को ज्यादा से ज्यादा लोगों तक पहुंचाना मेरा मिशन है, तो मुझे मेरे इस मिशन में सपोर्ट करने के लिए मेरे यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और हाँ, उस बेल आइकॉन पे क्लिक करना ना भूलें। And finally, thanks for watching.